Hey guys and welcome back to our channel. Friends, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों मेरा नाम है मयंक एंड आज की इस वाली वीडियो में आप लोगों को new Royal Enfield Bullet 350 standard या bullet 350 next generation या 2023 रॉयल एनफील्ड bullet 350 के बारे में आज कुछ अपडेट आए हैं दोस्तों, वो आज इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में आप लोगों को जो न्यू रॉयल एनफील्ड या अपकमिंग रॉयल एनफील्ड bullet 350 है, जो स्टैंडर्ड हम जिसे कहते हैं, वो दोस्तों प्रोडक्शन के लिए अब रेडी हो चुकी है, फाइनलाइज हो चुकी है वो बाइक अब। सो उसके बारे में कुछ अपडेट्स आप लोगों को देने हैं, तो फटाफट से आज इस वाली वीडियो में आप लोगों को सारे अपडेट्स जो मैं दे देता हूँ। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हर बार की तरह आप लोगों से एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो कि है इस वाली वीडियो को एक लाइक करना एंड चैनल पे आप लोग नए हैं, फर्स्ट टाइम आप हमारे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाना है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो शुरू फटाफट से। गाइस बात करते हैं सबसे पहले अपडेट के बारे में जो कि आ रहा है इसकी लुक्स को लेके। देखिए दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने इसकी ऑलरेडी काफ़ी सारी फोटोज़ एंड लीक वीडियोस भी जरूर देखी हुई होंगी इस बाइक की, मेरे चैनल पे भी एंड किसी और के चैनल पे भी आप लोगों ने इसकी वीडियोज़ वगैरह जरूर देखी हुई होंगी। दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है इसकी जो लुक है कम्प्लीटली वो अभी जो क्लासिक 350 next generation जो आ रही है इससे रिजेंबल करती हुई बिल्कुल इसकी आप लोगों को लुक देखने को मिलने वाली है। आप लोगों को ये चीज़ ऑलरेडी पता है दोस्तों, सिर्फ दो से तीन चेंजेस आप लोगों को इसकी लुक्स में देखने को मिलेंगे जो इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं क्लासिक 350 next generation से, ठीक है। जैसे कि दोस्तों इसकी सिंगल सीट हो गई, रियर मडगार्ड हो गया एंड इसके जो रियर लुक हैं, जैसे कि आप लोग साड़ी गार्ड वगैरह देखेंगे पीछे से देखने में पता लगता है कि ये bullet 350 next generation है, ये एक क्लासिक 350 next generation नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों इसकी लुक को देख के काफ़ी सारे लोग जो हैं वो नाराज़ होने वाले हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इसकी लुक सेम आप लोगों को ऐसी ही देखने को मिलेगी। हालांकि दोस्तों इसकी जो लेगेसी मेंटेन करने के लिए रॉयल एनफील्ड ने एक इसमें जो चीज़ की है वो ये है कि इसमें जो स्विचेस वगैरह रहेंगे एंड एक दो चीज़ें इसके अंदर और आप लोगों को जो कि अभी हमें जो bullet 350 स्टैंडर्ड जो आती है इसमें देखने को मिलती है, वो थोड़ी बहुत चीज़ें इसके अंदर रखी जाएंगी ताकि थोड़ा बहुत रिजेंबल लुक रहे कि हाँ भाई ये bullet 350 next generation ही है, क्लासिक नहीं है। एंड दोस्तों एक जो काफ़ी बेकार चीज़ मेरे को लग रही है वो ये है कि इसमें जो इंजन जो है रॉयल एनफील्ड चेंज कर दे रहा है। जैसे कि आप लोगों को पता है दोस्तों, अब रॉयल एनफील्ड अपनी सभी बाइक्स में यूसी इंजन को बंद करके जे सीरीज़ वाले न्यू शेप इंजन जो है वो अपनी हर बाइक में हर मॉडल में उसको उतार रहा है, हर मॉडल को दोबारा से लॉन्च कर रहा है रॉयल एनफील्ड न्यू इंजन के साथ। तो इसका भी जो इंजन है जो अभी आप लोगों को यूसी इंजन देखने को मिलता है ये भी बंद होने वाला है एंड ये फाइनल अपडेट है दोस्तों। और इसके अंदर भी आप लोगों को जो जे सीरीज़ वाले इंजन है वो देखने को मिलेंगे जिसमें आप लोगों को किक जो है वो नहीं मिलती है। सो अब आप लोगों को रॉयल एनफील्ड की किसी भी बाइक में जो किक है वो देखने को नहीं मिला करेगी दोस्तों। रॉयल एनफील्ड अब सभी मॉडल्स में से सिर्फ एक बुलेट ही रह गई थी, वैसे भी सभी मॉडल्स में से किक हटा चुका है एक बुलेट को छोड़ के, लेकिन अब 2023 में आप लोगों को बुलेट में से भी जो किक है वो हटा दी जाएगी, वो भी अब आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। सारी बाइक अब सेल्फ स्टार्ट आप लोगों को मिलेंगी इसमें। एंड बताया जा रहा है दोस्तों इसमें दो वेरिएंट लॉन्च होंगे। अभी हमें बुलेट में तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, bullet 350 X, bullet 350 and bullet 350 ES। Confirm update ये आ रही है दोस्तों, अब हमें सिर्फ दो वेरिएंट इसमें देखने को मिलेंगे। एक आएगा जिसमें अलॉय व्हील्स वगैरह होंगे, एक बिल्कुल सारी फुली लोडेड फीचर उसके अंदर आप लोगों को मिलेंगे, एंड एक आएगा जिसके अंदर हमें स्पोक रिम्स देखने को मिलेंगे। तो दो वेरिएंट अब हमें देखने को मिलेंगे bullet 350 में। इसके अलावा तीसरी अपडेट की बात करते हैं दोस्तों, वो आ रहा है इसकी प्रोडक्शन डेट को लेके। दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि इसकी काफ़ी टाइम से जो टेस्टिंग वगैरह है, राइडिंग वगैरह है, वो चल रही थी। रॉयल एनफील्ड अपनी सभी मॉडल्स को एक लाख किलोमीटर तक जो अपनी हर बाइक को लॉन्च करने से पहले चला के जरूर देखता है, एटलीस्ट एक लाख किलोमीटर तक रॉयल एनफील्ड अपनी हर बाइक को, हर मॉडल को चलाता है। सो इसको भी रॉयल एनफील्ड ने दोस्तों चला चला के टेस्ट राइड कर करके आप लोगों को पता है काफ़ी टाइम से ऑलमोस्ट एक साल से इसकी जो टेस्टिंग है वो चल रही थी। दोस्तों अब इसकी जो टेस्टिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो अब ये कहा जा रहा है कि ये बाइक जो है प्रोडक्शन के लिए 20 दिसंबर से 20 दिसंबर से ये वाली बाइक प्रोडक्शन के लिए बिल्कुल आगे जा रही है। अब ये बिल्कुल रेडी हो रही है प्रोडक्शन के लिए। सो मोस्ट प्रोबेबली हमें ये अप्रैल से लेके जून जुलाई के बीच में इसकी जो लॉन्चिंग डेट है वो भी जल्द से जल्द ही देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थे कुछ इसके अपडेट एंड इसकी प्राइस को लेके भी जो अपडेट है वो आ रहा है, वो ये आ रहा है कि इसका जो प्राइस है वो आप लोगों को जो अभी क्लासिक 350 रेड जो देखने को मिलती है उसके आसपास इसका दूसरी वेरिएंट का जो उसका टॉप वेरिएंट आएगा उसका प्राइस रखा जाएगा। एंड इसकी जो स्टार्टिंग होगी दोस्तों वो आप लोगों को one lakh ninety eight thousand rupees ex showroom price इसका जो वेरियंट है जो मैंने आप लोगों को बताया अभी स्पोक रिम्स वाला वेरियंट वो देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के चार पांच पॉइंट्स जो कि अभी सुनने को आ रहे थे, इसके बारे में अपडेट आ रहे थे bullet 350 next generation के बारे में। तो दो आज की इस वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को वो सारे अपडेट्स दे दिए हैं। आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो चलिए दोस्तों करते हैं आज की वीडियो एंड यहाँ पे ही। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं कल शाम छः बजे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।